भारत ने वो कहावत बिल्कुल सच करके दिखलाई है कि जैसे को तैसा मिला सुनरे राजा भील अगर लोहे को चूहा खा गया तो लड़का ले गई चीन भारत ने चीन की वन चाइना पॉलिसी को धक्का देते हुए ताइवान को उस इलाके में उतार दिया है जिस इलाके को लेकर चीन बार बार भारत को डराने की कोशिस करता है चीन को अपना ही खेल बहुत ही ज़्यादा महंगा पड़ रहा है तो वहीं बॉखला कर जिन पिंग ने बंगला देश को क्यों धमकी दे दी क्या बंगला देश ऐसा कुछ करने जा रहा है जो चीन के खिलाफ है चीन के लिए दोनों ही जगह मचे बवाल जानेंगे इन खबरों को बिस्तार से देखो चीन में जब कम्युनिस्ट सासन आया त जब ताइवान ने अपना संसार शुरू किया और चीन अपना पर एक गलती या फिर यह कहें गलत तो ताइवान नहीं था पर ताकत के मामले में चीन के सामने कमजोर था ऐसे में ताइवान ने ये कह दिया कि चीन की जो मेंड लेंड है यानि मुख्य भूमी वो हमारी है नियम के अनुसार तो सचमुच ऐसा ही होना चाहिए पर बदले में चीन ने अब ये कहना सुरू कर दिया कि ताइवान की भूमी जो है वो हमारी है और और उसके लिए चीन न अच्छे को देखते हुए दुनिया के देश यहां तक की अमेरीका भी ताइवान को महत्व नहीं देने लगा वन चाइना पॉलिसी के खिला कोई भी नहीं गया भारत भी नहीं गया था पर जैसे ही ये महामारी शुरू हुई वैसे आपको बता दें ताइवान ही वह एक मात्र देश है जहाँ पर ना के बराबर या सुन्य के बराबर महामारी के केस मिले इन्होंने बहुत अच्छी तरी अगर कोई भी ताइवान के साथ खड़ा होता है तो हम यही मानेंगे कि वह हमारा दुस्मन है अब देखो ताइवान के पास कई नुकसे हैं कई राज हैं जो यह बता सकता है कि इस महामारी से कैसे छुटकारा मिलेगा आखिर उन्होंने भी तो रोका इसके लिए ताइवा प्लू एचो की एक बैठक होने वाली है जिसमें ताइवान को आपजरवर के तोर पर भुलाये जाने की संभावना है इसे देखते हुए चीन पहले से ही बौकलाया हुआ था पर इस बौकलाहट में भारत ने बड़ा तड़का लगा दिया है दरसल भारत का ये नौर्थ इ इसमें धमकी भी देदी है चीन ने पर अब उसकी धमकी को चुनावती देते हुए भारत ने यहां पर ताइवान को उतारा है दरसल ताइवान की तरफ से भी भारत को बड़ी मदद आ रही है और इन मदद में ऑक्सीजन कंसंट्रेटर सिलिंडर दवाईयां यह सारी चीज को सुनिश्चित किया गया कि ताइवान से जो भी मदद आ रही है वो सीधे नौर्थिस्ट में पहुंचे पर अब खास बात यह निकल करे आ रही है जो पिक्चर रिलीज की गई है उसमें लेट ताइवान हेल्प का कैंपेन का पोश्टर लगा हुआ है और लव फ्रों ता पॉलिसी को चेताओनी देते हुए चीन को यह समझाया है कि हम वो नहीं है जो जुग जाएं वहीं दूसरी तरफ बड़ी खबर आ रही है भारत के पडोसी बंगलादेश से देखो भारत के जितने भी पडोसी हैं वो चीन के लिए बहुत माइनी रखते हैं लेकिन भारत के इन पडोसीयों को भी अब दिरे दिरे समझ में आ रहा है कि चीन न सिर्फ उसका इस्तेमाल कर रहा है बलकि वो उन पर कबजा भी करेगा अब चीन ने बंगलादेश को सीधे सीधे धमकी दी है कि अगर तुमने चीन के खिलाफ कुछ भी ऐसा करने की कोसिस करी जो चीन बिर और इसके अलावे पिछले ही हपता चीन ने एक भर्चुल मीटिंग करी थी दच्चीन एसिया के जितने भी देश हैं उसको लेकर कोरोना और वैक्सीन को लेकर और इसके बाद वैंगफई स्रिलंका भी पहुँचे थे दरसल अब बात ये उठ रही है कि क्वाइड में सामि के लिए क्वाइड में सामिल होना चाहिए और इसकी भनक चीन को लग गई है खास करके शुरू में जब क्वाइड का गठन हुआ था तब चीन ने उतना ध्यान नहीं दिया था और कहा था ये पानी के बुलबुले की तरह हैं ये बनेंगे और बिखर जाएंगे लेकिन 2020 से जैसे ही क्वाइड मजबूत होता जा रहा है उसे देखते हुए अब क्वाइड के खिलाफ चीन की भी रन्निती तेज हो गई है यही वज़े है कि चीनी रक्षा मंत्री देश विदेश गूम रहे हैं लेकिन चीन इतने कड़वे रूप से बंगला देश को धमकी देगा य इन ने धमकाते हुए कहा है वो भी बंगला देश में धाका में चीन के राजदूत ने आपको बता दें बंगला देश में ली जी मिंग है चीन के राजदूत जिनोंने लोकल मीडिया में यह कहा है कि अगर बंगला देश क्वाइड को जॉइन करता है तो बंगला देश और चीन के रिष्टे बेहत खराब हो जाएंगे हम नहीं चाहते हैं कि हमारे किसी भी तरीके के रिष्टे में खराबी आए और बंगलादेश किसी भी तरह के गटबंदन में सामिल हो उन्होंने ये कहा कि चीन के लिए क्वाइड एक एंटी चाइना ग्रूप है और अगर इसमें कोई सामिल होता है इसका मतलब है कि वह चीन के खिलाफ है फिर हम उसके साथ वही करेंगे जो हम दुस्मन के साथ करते हैं अब देखो क्या सचमूच बंगलादेश क्वाइड में सामिल होना चाहता था जिसकी वजह से चीन इस तरह से कर रहा है तो कहीं न कहीं सच्चाई ज भी बंगला देश और स्रिलंका जैसे पडोसी देश जो भारत के हैं उनको धमकानी की कोशिस कर रहा है चीन अगर बंगला देश भी क्वाइड में सामिल हो जाता है तो समझलो आपकी ये पूरा इलाका पूरी तरीके से सुरचित हो जाएगा और यही वज़े है कि बंगला द सही भारत के कई पडोसियों को क्वाइड में सामिल किया जा सके जो की चीन के खिलाफ खड़े हो सके वैसे आपको क्या लगता है क्वाइड में अगर बंगला देश सामिल होता है तो क्या ये भारत के लिए फाइदे मंद होगा कमेंट कर अपनी राय जरू बताएं जल मिलत अगले वीडियो में नई खबर के साथ